राधा वल्लभ श्री हरिवंश, सभी को राधे राधे। और सितंबर में होने वाले पौधों में कुछ ज़रूरी काम, जो जैसे कटिंग लगाना है किसी पौधे की, कोई पौधा का डिवाइडेशन करना है तो वो आप इस तरह कर सकते हैं। जैसे आज मैंने एक से तीन ये बना लिए हैं और एक से तो मैंने पाँच छः बना दिए हैं। तो मेरा एक ये पौधा था monasteriya का, इसको monasteriya बोलते हैं। ये बहुत लंबा हो गया था क्योंकि मैंने ना इसमें मॉस स्टिक नहीं लगाई थी, इसकी जड़ें ना बहुत लंबी लंबी हो जाती हैं। तो मैंने इसका क्या किया है, इसको तीन भागों में कर दिया है। जो इसका बिल्कुल टॉप भाग था वो निकाल दिया तीन पत्तियों वाला, एक बीच में से निकाल दिया है और जो नीचे का एक छोड़ दिया है ये, इसमें से ही इसमें दोबारा से पत्तियाँ आ जाएंगी। तो काटने के बाद सबसे पहला काम आपको क्या करना है, एक तो जो जड़ गमले में लग रही है उसमें ही छोड़ देना है और बीच वाला अलग लगा दो, ऊपर वाला अलग लगा दो। अगर आप दो भागों में काट रहे हैं तो एक उसमें ही छोड़ दो, एक अलग लगा दो। लेकिन ये सितंबर में ही करना, अक्टूबर में नहीं, क्योंकि सितंबर में ही अच्छे चल पाते हैं, या फिर मार्च में, वो फरवरी में करना इस काम को। तो मैं कट करने के बाद इन पर फंगिसाइड लगा रही हूँ ये थोड़ा सा, जिससे इनमें फंगस ना लगे। और अगर आपके पास फंगिसाइड नहीं है तो आप हल्दी भी लगा सकते हैं। तो ये मॉस स्टिक, इसमें जब हम पानी देते हैं तो इसकी जड़ें इसमें अंदर घुस जाती हैं, तो इसको सपोर्ट देती हैं। पहले मेरे पास मॉस स्टिक नहीं थी तो मैंने उस एक उसमें लगा दिया कि नहीं, जो उसकी सूट निकलेंगी वो उसमें अच्छे से चलती रहेगी। और ये जो इसका टॉप भाग था, ये इसकी बिल्कुल तीन पत्तियां हैं इसमें, ये इसमें लगा दिया है। और एक गमले में मैं लगा दूंगी ये जो मैंने बीच वाला निकाला है। तो आप डायरेक्शन देख लें इसकी, किधर को सीधा उल्टा है उधर से ही लगाएं। पत्तियां आप इसकी काट दीजिए बाद में, एक दो दिन बाद, क्योंकि पत्ती ना जब ज़्यादा पत्ती होती है तो पौधा फिर जड़ कम पकड़ता है, क्योंकि पत्ती सारा खाना ले लेती है उससे। तो इसमें भी मैंने इसे मॉस स्टिक के सहारा बांध दिया है ताकि ये गिरे ना, क्योंकि अभी अभी लगाया है। और लगाने के बाद इनको एक हफ्ता कम से कम छाँव वाली जगह में रखना है, बिल्कुल अंधेरे में तो नहीं रखना, लेकिन जहाँ थोड़ी सी हवा पानी भी मिलता रहे इनको। तो ये काम मैंने monasteriya में कर दिया है। और अब मैं ये काम करूँगी जो मेरा ये डफन बेगिया का पेड़ है। तो चक्कू पे मैंने थोड़ी सी हल्दी लगा के इसको एक तरह से सैनिटाइज कर लिया है, ताकि पौधे को जब मैं इससे काटूं तो पौधा ख़राब ना हो। तो देखो कितना बड़ा मेरा ये पेड़ हो रहा था, इसको मैंने कर दिया है कट। अभी मैं आपको दिखाती हूँ। पहले तो मेरे को दुख लग रहा था कि काट दूँगी तो पता नहीं चलेगा या नहीं चलेगा, लेकिन ये चल गए हैं मेरे पौधे। देखो मैंने पूरा कट कर दिया है और जो नीचे जड़ वाला हिस्सा है वो उसी में छोड़ दिया है। अब उसमें से नई ब्रांच निकल आएंगी, बल्कि मल्टीपल निकलेंगी, चारों तरफ से निकल जाएंगी। तो ये मैंने उसी के रूप ऊपर लगा के अच्छे से फंगिसाइड लगा लिया है दोनों साइड।
उसमें थोड़ी सी हल्दी डाल दी है मैंने और उसकी गुड़ाई भी कर दी है। अब मैं इसको क्या करूँगी, इसके जो एक्स्ट्रा पत्ते हैं वो तो निकाल दूँगी, क्योंकि इसमें छः सात पत्ते हैं। तो एक दो पत्ते निकाल दूँगी, क्योंकि कट करना है तो पौधे को फिर ताकत ज़्यादा चाहिए ना उसको खाना बनाने के लिए। तो लेकिन अभी कट करा है, रूट तो है नहीं तो रूट बनने में थोड़ा सा टाइम लगेगा एक दो हफ्ते का। तो तब तक के लिए अब हम इसे एक्स्ट्रा पत्ती तो इसकी निकाल देंगे। और ये प्लांट ऐसे हैं, ये सर्वाइव कर जाते हैं तो थोड़ा सा फंगीसाइड लगा कर इसको एक नए गमले में हम लगा देंगे। तो हमारे दो तो यही बन गए, एक जो नीचे इसकी जड़ बची है वो वाला, उसमें से निकल आएंगे पौधे, और एक जो हमने टोप काटा है ये। तो देखो मैंने इसकी छः पत्ती काट दी हैं, अभी मैंने इसमें चार पत्तियां छोड़ी हैं। अब हमारे पास जो ये एक डंडा बचा है ना बीच का, इसका जो तना है, इसमें से हम छोटे छोटे से पीस कर लेंगे इस तरह। और मैं ज़्यादा छोटे भी नहीं कर रही हूँ और ज़्यादा बड़े भी नहीं, नहीं तो आप जहाँ इसमें लाइन बन रही है इतने एक एक इंच के बीच में से अगर काटेंगे तो भी ये जर्मिनेट हो जाते हैं। और पहले मैंने दो बड़े काटे तो इसमें से मैं फिर एक और कर दूँगी, क्योंकि ये ज़्यादा ही बड़ा हो गया था थोड़ा सा। तो टोटल मेरे पास कितने हो गए हैं, नौ पीस हो गए हैं। तो अब मेरे पास एक पौधे से कितने पौधे बने, ग्यारह। अब इन्हें मैं क्या करूँगी, मेरे पास ये छोटे छोटे गमले हैं, इनमें मैंने ये लगा रखी थी रेनी रेन लिली, तो ये मैंने एक टब में शिफ्ट कर दिए हैं, ये चारों मैंने खाली कर लिए हैं। तो इन सब में मैं ये डफन बेगिया के जो पीस मैंने काटे हैं ये लगा के छोड़ दूँगी। और ये लगभग एक महीने में, एक डेढ़ महीने में नया पौधा तैयार हो जाएगा। और डफन बेगिया का जितना बड़ा ये पौधा चार पत्ती वाला रखा है, इससे भी छोटा पौधा है, डेढ़ सौ रुपये का एक देते हैं जो गली में माली आते हैं वो। तो आप अगर पास, आपके पास डफन बेगिया का कोई बड़ा प्लांट है तो उसे कट करके ऐसा उसके पीस पीस करके लगा दीजिए। तो इस गमले में मैं तीन लगा रही हूँ, जब ये जर्मिनेट हो जाएंगे तब मैं इन्हें अलग अलग सेपरेट कर दूँगी। अब दे रहा है पानी, क्योंकि ये अभय का काम है पानी देने का। मैं लगा रही थी, मैंने सोचा चलो तुम पानी दे दो तब तक। और ये कुछ तो मैंने इनमें लगा दिए हैं, बाकी जो ये जड़ वाला काट रखा है ना एक इसमें लगा दिया है और एक दो और गमलों में गाड़ दिए हैं मैंने। जब वो निकल आएंगे तो उन्हें सेपरेट गमलों में लगा दूंगी। जब ये जर्मिनेट हो जाएंगे पूरे, मैं उसका वीडियो भी आपको दूंगी कि कैसा रहा, कितने ख़राब हुए या कितने नहीं। वैसे तो ख़राब होंगे नहीं, क्योंकि सब में मैंने फंगीसाइड लगा दिया है अच्छे से और जर्मिनेट हो गए हैं। देखो ये सब मैंने अब उठा के रखने स्टार्ट कर दिए हैं। और इन्हें थोड़े से छाँव वाली जगह में ही रखना है। तो इन्हें मैं क्या कर रही हूँ, जो मेरे पौधे लगे हैं ना दीवार पर जो रखे हैं, उनके नीचे रख रही हूँ, ताकि बहुत ज़्यादा धूप भी ना लगे और बहुत ज़्यादा छाँव में भी ना रहे। तो हल्का फुल्का ही अपना इन्हें खाना भी मिलता रहेगा। कभी ऐसा हो कि मैं पानी देना भूल जाऊँ तो पानी भी मिल जाएगा इनको।
तो ऐसे ही आप एक पौधा खरीदिए और एक से अनेक कर लीजिए, क्योंकि gardening ऐसी बात नहीं है, महंगा शौक़ है। लेकिन अगर आप डिवाइडेशन घर पर कर सकते हैं, एक से दो बना सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है। और जब आप gardening करने लगते हैं ना शुरू में तो तब आपको लगता है कि अरे महंगा है, लेकिन जब आप सीख जाते हैं धीरे धीरे तो फिर महंगा नहीं लगता। क्योंकि अब मैंने क्या किया, जो भी मैं कटिंग करती हूँ वो मैं उगा लेती हूँ। मैंने चंपा की कटिंग भी लगा रखी है, जो मेरी उगी है, उसका वीडियो भी मैं जल्द ही आपको दूँगी। और अब मैंने dafan की लगाई है। स्नेक प्लांट की भी आप डिवाइडेशन करके बहुत सारे पौधे बना सकते हैं, स्पाइडर प्लांट के भी बना सकते हैं। ऐसे ही आप किसी भी पौधे की कलम लीजिए, लगा लीजिए, टाइम तो लगता है थोड़ा सा, लेकिन सक्सेस हो जाते हैं। और फरवरी में, जनवरी के लास्ट से और फरवरी, पूरा फरवरी, मार्च भी आप कटिंग लगा सकते हैं, बहुत अच्छी चलेंगी। और अब सितंबर में लगा सकते हैं, ज़्यादा करें तो आप अक्टूबर में भी लगा सकते हैं फर्स्ट वीक में, लेकिन उसके बाद नहीं, क्योंकि जब थोड़ी सी ठंड होने लगती है ना तो पौधे ना डोरमेंसी में चले जाते हैं, फिर वो नहीं ग्रो कर पाते, तो पूरा सर्दी वो फिर ऐसे ही पड़े रहते हैं। तो इसलिए अगर आपको कटिंग लगानी है तो आप अभी लगाइए और फरवरी मार्च तक आपका पौधा बिल्कुल तैयार हो जाएगा आपके घर की सुंदरता बढ़ाने के लिए। और देखो ये एक हफ्ते के बाद का वीडियो मैं आपको दिखा रही हूँ। देखो जो जड़ वाला पौधा था ना, उसमें दोनों तरफ से सूट निकल आई है, तो और ये वाले भी ठीक हैं, मतलब गले नहीं है, तो इनमें भी इसका मतलब है रूट बनने लगी है। जब इनमें पौधे निकल आएंगे उसका वीडियो भी मैं आपको दूंगी। ये तो dafan था, और जो ये मैंने monasteriya का लगाया था ना, देखो ये जड़ वाला हिस्सा, इसमें एक जगह से नीचे से यहाँ से देखो, यहाँ से प्लांट निकल आया है और एक जगह ऊपर से निकल आया है। देखो ये रहा, मैं आपको दिखाऊं। तो ऐसी बात नहीं है, जब आप कोशिश करते हैं तो वो सफल हो जाती है। तो इसलिए एक यहाँ से फूल रहा है ये पौधा। सबसे डर मुझे जो मैंने बीच वाली कटिंग लगाई थी ना, तो उसका था कि ये चलेगी या नहीं चलेगी, लेकिन इसमें भी मैं कई जगह देख पा रही हूँ। देखो ये यहाँ से इसमें से निकलेगी सूट, तो ये भी सक्सेस हो जाएगी मेरी। एक ये यहाँ से निकलेगी। तो बड़ी खुशी होती है जब देखते हैं ना कि हमने कुछ किया था और वो <laughs> सही हो गया है। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर देना, और channel पे पहली बार आए तो channel को सब्सक्राइब कर लेना ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए। सभी को नमस्ते एंड राधा राधा।